Punjab के हजारों किसानों ने फसलों की एम एस पी पर खरीद की कानूनी गारंटी मांगते हुए दिल्ली कूच कर दिया है। फिलहाल हरियाणा और पंजाब को जोड़ने वाले शंभू बॉर्डर पर हजारों किसान और पुलिस आमने सामने डटे हुए हैं। इसके चलते हालत तनावपूर्ण बने हुए हैं। सरकार एम एस पी की कानूनी गारंटी को लेकर पेच बता रही है, जबकि Congress ने किसानों को सरकार बनने पर इसे लागू करने का वादा कर दिया है। Congress नेता राहुल गांधी ने मंगलवार को छत्तीसगढ़ में ऐलान किया था कि ये Congress की गारंटी है कि हम सत्ता में आए तो एम एस पी पर फसल खरीद का कानून लागू करेंगे। आप देख रहे हैं the fact India और मैं हूं आपके साथ Manish Gaur. जब केंद्र में सरकार Congress की थी तो Congress ने ही दो हज़ार दस में स्वामीनाथन आयोग की उस रिपोर्ट को खारिज कर दिया था जिसमें फसलों की एम एस पी पर लागत से डेढ़ गुना तक करने की सिफारिश थी। इस संबंध में भाजपा के तत्कालीन राज्यसभा सांसद प्रकाश जावड़ेकर ने कृषि मंत्री के we Thomas से सवाल पूछा था कि क्या स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को लागू किया जाएगा। ये सवाल सोलह अप्रैल दो हज़ार दस को पूछा गया था। इस पर कांग्रेसी मंत्री ने विस्तार से जानकारी देते हुए रिपोर्ट को स्वीकार करने से इनकार कर दिया था। उनका कहना था कि यदि ऐसा हुआ तो फिर अर्थव्यवस्था पर बुरा असर पड़ेगा। प्रकाश जावड़ेकर ने तब सवाल किया था कि क्या किसानों को एम एस पी दिए जाने के मसले पर सरकार स्वामीनाथन आयोग की ओर से दी गई सिफारिशों को लागू करने जा रही है। इस पर जवाब देते हुए के सी थॉमस ने विस्तार से इसे लागू न कर पाने के कारण बताए थे और कहा था कि इससे अर्थव्यवस्था बुरी तरह प्रभावित होगी। कांग्रेसी मंत्री ने कहा था, प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन के नेतृत्व में किसानों पर बने राष्ट्रीय की सिफारिश से मिली है। इनमें कहा गया है कि फसलों पर लगी किसान की कुल लागत से डेढ़ गुना अधिक एम एस पी दी जानी चाहिए। हालांकि सरकार ने उनकी इन सिफारिशों को स्वीकार नहीं किया है। यदि इन्हें लागू किया तो फिर इससे मार्केट पर बुरा असर पड़ेगा, इससे अर्थव्यवस्था प्रभावित होगी। कुछ मामलों में एम एस पी और फसलों की उत्पादन लागत को जोड़कर देखना गलत होगा, इससे बाजार पर सही असर नहीं होगा। खैर, जो Congress इस वक्त किसानों के साथ खड़ी नजर आ रही है, उसी Congress ने स्वामीनाथन रिपोर्ट की एम एस पी को लेकर बड़ा कारण बताया था कि क्यों इसे लागू नहीं करना चाहिए। खैर, देखना होता है कि किस प्रकार किसानों के आंदोलन से बी जे पी निपटारा कर पाती है, छुटकारा ले पाती है। आप इस खबर पर क्या राय है हमें कमेंट कर जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहिए the fact India के साथ। नमस्कार।
ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.